International relations में हम टर्म्स पढ़ते हैं such as bilateralism, multilateralism, regionalism. और जब साउथ एशिया की बात आती है, जब सब कॉन्टिनेंट की बात आती है, तो रीजनलिज्म का स्पिरिट यहां पे काफी वीक दिखाई देता है। 1985 में स्थापना करी गई थी SAARC की, South Asian Association for Regional Cooperation. लेकिन आज 2023 में SAARC हमारे सामने जीता जागता एक विफलता का सबूत है। लेकिन साउथ एशियन रीजन को अगर इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी चाहिए, अगर इकोनॉमिक ग्रोथ चाहिए, अगर millions and millions of people को पावर्टी से अपलिफ्ट करना है, तो जरूरत है एक स्ट्रॉन्ग रीजनल ब्लॉक की within the South Asian region. As a UPSC aspirant there are two regional blocks जिनके बारे या तो आपने पढ़ा होगा या आप अगर नए एस्पिरेंट हैं तो डेफिनेटली पढ़ेंगे हमारे जीएस के लेक्चर्स में। वो है एक तो SAARC, South Asian Association for Regional Cooperation, और एक है BIMSTEC, Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. दोस्तों स्वागत करता हूं फिर से आज के इस वीडियो में। A very good morning to all of you. BIMSTEC versus SAARC का जो कंपैरिजन है, यूपीएससी ने तो कई बार पूछा है, लेकिन as a UPSC aspirant, as a student of international relations, हमको सिग्निफिकेंस क्या है BIMSTEC की, वो बात समझनी बहुत जरूरी है, because SAARC has definitely failed to deliver the promise for what it for what it was established. तो BIMSTEC में दोस्तों पहले तो आपको ये बताऊं कि इसमें BIMSTEC में पांच साउथ एशियन देश आते हैं, दो साउथ ईस्ट एशियन देश आते हैं, यानी कि बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, म्यांमार, श्रीलंका, थाईलैंड, नेपाल, ये देश हैं। यानी कि इसमें से म्यांमार और थाईलैंड जो हैं ये साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज आ जाते हैं, बाकी के जो पांच हैं वो आपके साउथ एशियन कंट्रीज आते हैं। 26 साल हो चुके हैं, 1997 में इसकी स्थापना करी गई थी। इसकी स्थापना करी गई थी, ये बात भी आपको बताऊं, जब BIMSTEC की बात आती है तो आपने एक और वर्ड पढ़ा होगा, बैंकॉक डिक्लेरेशन। थाईलैंड की राजधानी है बैंकॉक। बैंकॉक डिक्लेरेशन के चलते Bay of Bengal Initiative of Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation की बात आती है। जाहिर सी बात है कि वो कंट्रीज जो कि बे ऑफ बंगाल के इर्द गिर्द हैं, बे ऑफ बंगाल को सराउंड करते हैं। और ये बात आपको बताना चाहता हूं कि BIMSTEC देश जो है यहां पे कितनी आबादी है, कहीं ना कहीं यहां पे सिर्फ अफगानिस्तान, पाकिस्तान और मालदीव्स को छोड़ के पूरा का पूरा इंडियन सब कॉन्टिनेंट है।
BIMSTEC देश की जो आबादी है वो डेढ़ सौ करोड़ से ज्यादा की है, यानी कि लगभग one fifth, more than, slightly more than one fifth of the world's population. और अगर हम क्यूमुलेटिव जीडीपी की बात करें तो अकेले भारत की ही जीडीपी अब तीन ट्रिलियन डॉलर्स की हो चुकी है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि तीन सवा तीन ट्रिलियन डॉलर्स की कंबाइंड जीडीपी इन सातों के साथ देश की है, जिसमें से सबसे ज्यादा लीड भारत ले रहा है। अब पच्चीसवीं सालगिरह BIMSTEC की पिछले साल मनाई गई थी कोलंबो में, मार्च की बात है, मार्च दो हज़ार बाईस की बात है कि इसका पच्चीसवीं सालगिरह बनाई गई थी। पांचवां समिट, पांचवां समिट BIMSTEC का पिछले साल कोलंबो में बनाया गया था। अब यहां पे सोचने की बात है कि यानी कि पच्चीस साल में यदि ये संगठन केवल पांच बार मिला है तो ये अपने आप में दिखाता है कि क्या जो लीडर्स हैं इन कंट्रीज के, क्या वो इस फोरम को लेकर सीरियस नहीं है? क्या इतने प्रॉमिसिंग ब्लॉक की जहां पे हम बात कर रहे हैं, जहां पे हम देखते हैं कि SAARC के एजेंडा को पाकिस्तान की हरकतों ने, पाकिस्तान के स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म के तौर तरीके ने काफी बिगाड़ के रखा था, तो क्या हम BIMSTEC को ज्यादा सीरियस नहीं लेना चाहेंगे? क्या हम BIMSTEC में ज्यादा सीरियस इंटीग्रेशन नहीं दिखाना चाहेंगे? तो ये फिर क्या बात बनी कि इतनी कम हमारी मीटिंग्स हुई हैं, यानी कि पच्चीस सालों में पांच बार मीटिंग होना लगभग, ये तो वर्ल्ड कप वाली बात होगी। चलो चार साल में एक बार वर्ल्ड कप होता है, लेकिन यहां पे तो पांच साल में एक बार मीटिंग हो रही है। अगर हम दुनिया के किसी भी कोने के किसी भी रीजन की बात करें, कोई ऐसा रीजन नहीं है जो कि BIMSTEC का मुकाबला कर सके। इनफैक्ट एक बात जिसके लिए साउथ एशिया को बहुत क्रिटिसिज्म मिलता है कि एशियान को देखो, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज को देखो, यूरोपियन यूनियन को देखो, कितना इकोनॉमिकली वेल इंटीग्रेटेड रीजन है। मैं शायद ये बात अपने हर एक आईआर के लेक्चर में जरूर कहता हूं जब हम नेबरहुड सीरीज की बात करते हैं कि इंडिया को ब्राजील के साथ ट्रेड करना ज्यादा इकोनॉमिकल पड़ता है एज कंपेयर्ड अगर इंडिया ने पाकिस्तान के साथ ट्रेड करना है। इंडिया अगर कल को विकसित भारत बनता है, और इंशाअल्लाह जरूर हम बनेंगे, लेकिन विकसित भारत बनने का क्या फायदा यदि हमारे आस पड़ोस में लोग, हमारे आस पड़ोस में जो देश हैं वो गरीबी के कगार पे हैं। ये बात बताना चाहूंगा कि जो BIMSTEC देश हैं, जिन सात देशों की हमने बात कही, मैं just in sake, just for the sake of checking your attentiveness, मैं आपको एक छोटा सा होमवर्क दे रहा हूं। BIMSTEC के जो सेवन कंट्रीज हैं वो आपने कमेंट सेक्शन में बताना है। ये पर्पस इस करके है, ये छोटा सा होमवर्क मैं आपको इस करके देता हूं बिकॉज आमतौर पे बच्चे लेक्चर का पीडीएफ देखने में ज्यादा दिलचस्प रहते हैं, लेक्चर पूरा सुन के नहीं जाते हैं। छोटा सा लेक्चर होता है दस बारह मिनट का, तो just to see your attentiveness, BIMSTEC के कौन से वो देश, सात देश जो हैं आपने वो मेंशन करने कमेंट सेक्शन में।
ये जो सेवन मेंबर कंट्रीज है BIMSTEC की, इनके भी सिविलाइजेशनल लिंक्स हैं। और ये रीजनल इंटीग्रेशन, ये जो रीजनल इंटीग्रेशन अप्रोच किस प्रिंसिपल पे काम करती है कि खुद तो हम प्रॉस्पेरिटी करना ही चाहते हैं, लेकिन हमारी प्रॉस्पेरिटी अधूरी है जब तक हमारे पड़ोसी देश की प्रॉस्पेरिटी नहीं होती है। हमारे पड़ोसी देश में जब तक वो प्रगति नहीं आती है, वो समृद्धि नहीं आती है, तो कोई फायदा नहीं है हमारे प्रॉस्परस होने का। इंपॉर्टेंटली ये बात समझे कि पाकिस्तान BIMSTEC का मेंबर नहीं है, तो यानी कि BIMSTEC एक मौका भारत को देता है कि साउथ एशियन रीजन में अगर हमने कंस्ट्रक्टिव काम करना है, क्योंकि देखा जाता है कि देखिए पिछले अब लगभग नौ सालों से SAARC की कोई मीटिंग नहीं हुई है। 2014 में एटीन्थ SAARC समिट हुआ था नेपाल में, उसके बाद आज 2023 है, एक भी एक भी SAARC मीटिंग उसके बाद नहीं हुई। क्यों? 2016 में उरी होता है, 2019 में पुलवामा अटैक होता है। हमारी सरकार ने बहुत स्पष्ट तरीके से कहा कि देखिए गोल बम और बम बंदूक और बातचीत ये एक एक तरफा बात नहीं है कि साथ के साथ हम आपके बम बंदूक सहते रहें, साथ के साथ आप एक्सपेक्ट करें कि हम आपसे बातचीत करेंगे, ये नहीं होने वाला। बम बंदूक और बातचीत एक साथ नहीं चल सकती है। आप हमारे जवानों को मारेंगे और हम आपके साथ बातचीत करेंगे, ये कतई नहीं होगा। और पाकिस्तान के इस बुरे रवैये को देख के हमने SAARC में कुछ ज़्यादा एंगेज नहीं किया पिछले नौ सालों में। Unfortunately a very promising bloc, but nothing has come out of it. So and so that even we have not been able to achieve a free trade agreement in the South Asian, in the South Asian region. ASEAN, European Union या वो चाहे हम साउथ अमेरिका की बात करें, मर्कोसर की बात करें, यहाँ पे देखिए इकोनॉमिक ग्रोथ क्यों होता है, बिकॉज यहाँ पे रीजनल ट्रेड इंटीग्रेशन बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो यदि SAARC में काम नहीं हो रहा, यदि SAARC में कंस्ट्रक्टिव एजेंडा नहीं आगे बढ़ पा रहा, तो BIMSTEC वो मौका भारत को देता है जहां पे हम कंस्ट्रक्टिव एजेंडा को आगे बढ़ा सकते हैं। अगर चैलेंजेस की बात करें, BIMSTEC के अपने चैलेंजेस हैं। पहले तो देखिए कि यहां पे भी देखिए गरीबी बहुत है। अब पाकिस्तान, अफगानिस्तान, मालदीव्स इसमें नहीं मौजूद, लेकिन बाकी देशों में तो गरीबी है। खैर गरीबी तो अफगानिस्तान और पाकिस्तान में भी बहुत है। क्लाइमेट चेंज के जो इंपैक्ट हो रहे हैं या कोविड पैंडेमिक की हम बात करें, रशिया यूक्रेन वॉर के कारण जो फाइनेंशियल क्राइसिस आ रहा है, तो बहुत चैलेंजेस है, इकोनॉमिक चैलेंजेस काफ़ी हैं, लेकिन BIMSTEC में पोटेंशियल कई गुना ज़्यादा है एज कंपेयर टू SAARC के इनोवेशन के जरिए हम रीजनल ट्रेड इंटीग्रेशन को बढ़ावा दे सकते हैं। नाउ अब ये बात भी सोचनी बहुत ज़रूरी है कि पीरियोडिक मीटिंग्स क्यों नहीं हो रही हैं। ये बात आपको बताना चाहता हूं कि BIMSTEC का जो चार्टर है ये 2022 में 2022 में जब 25 साल कंप्लीट हो गए थे तब जाके BIMSTEC का चार्टर बना है। एक इतनी स्ट्रांग ऑर्गेनाइजेशन जिसको हम कहते हैं कि बहुत पोटेंशियल है, बहुत इफेक्टिव रीजनल ट्रेड लेके आ सकता है, उसका चार्टर इतनी देर बाद जाके क्यों बने, 25 साल क्यों लगे उस ऑर्गेनाइजेशन का चार्टर बनने के लिए?
2016 2018 में जाके हमको पॉलिटिकल और इकोनॉमिक डायरेक्शन मिल रही है उस ब्लॉक की जो कि 1997 में बना था। एक नया नैरेटिव साउथ एशिया में आ रहा है कि India can successfully use the instrument of bilateralism over regionalism. यानी कि साउथ एशिया में कई चैलेंजेस हैं। पहली बात तो इंडिया एक न्यूक्लियर आर्म नेबरहुड में रहता है, China on one hand, Pakistan on one hand. China की कोशिश बहुत रही है हमारे नेबरहुड में दखलंदाजी करने की, हमारे पड़ोसी देशों के साथ उनके इंटरनल मैटर्स में दखलंदाजी करने की। इंडिविजुअल बेसिस में अगर हमने अपने नेपाल के साथ बायलेटरल रिश्ते या भूटान के साथ या श्रीलंका के साथ, वो दो तरफे रिश्ते तो बढ़ जाएंगे, लेकिन उसका कोई फायदा नहीं है। बिकॉज बायलेटरलिज्म अच्छी बात है, लेकिन बायलेटरलिज्म 21वीं सदी में सब्सटीट्यूट नहीं बन सकता रीजनलिज्म का। ये बात को समझे कि अच्छे बायलेटरल रिश्ते होना तो बहुत जरूरी है, लेकिन वो कॉम्प्लीमेंट करते हैं। अगर रीजनल इंटीग्रेशन, रीजनल इंटीग्रेशन केवल इकोनॉमिक मैटर्स में नहीं, लेकिन सिक्योरिटी मैटर्स आ जाते हैं, हेल्थ कंसर्न्स आ जाते हैं, क्लाइमेट चेंज में इंटीग्रेशन बहुत ज्यादा रिक्वायर्ड है, टेररिज्म की बात आ जाती है, तो कितने सारे मुद्दे हैं जहां पे रीजनलिज्म सक्सेसफुल हो सकती है। रीजनलिज्म लेड अप्रोच ज्यादा कामयाब, ज्यादा सक्सेसफुल हमको दिख सकती है। अब अफ्रीका है या चाहे वो साउथ ईस्ट एशिया है, चाहे वो यूरोप है, रीजनलिज्म ने काफी प्रॉस्पेरिटी दी है इन सब देशों को, तो regionalism definitely prosperity South Asia को भी दे सकता है। यानी कि देखिए, अब यहां पे आप एक और बात समझ सकते हैं, आपको ये बात समझनी बहुत जरूरी है कि साउथ एशिया में जहां पे वायलेंस बहुत है, आतंकवाद बहुत है, गरीबी बहुत है, वहां पे इन सब चीजों से लड़ने के लिए, इन सब चीजों का समाधान करने के लिए हमको ज्यादा लड़ाइयां नहीं करनी है, हमको ज्यादा रीजनलिज्म बढ़ाना है। अगर पाकिस्तान कंस्ट्रक्टिव काम नहीं कर पा रहा, छोड़ो पाकिस्तान को। अफगानिस्तान में तालिबान बैठे है, छोड़ो अफगानिस्तान को। जो नहीं आना चाहते हैं कोई बात नहीं, लेकिन जो देश तरक्की करना चाहते हैं, जो देश अपना डेमोग्राफिक डिविडेंड रियलाइज करना चाहते हैं, जिन देशों में नौजवान लोग हैं जो कि नौकरियां चाहते हैं, उन देशों को तो एक साथ काम करना चाहिए। क्योंकि मल्टीलेटरलिज्म रशिया यूक्रेन वॉर के बाद बहुत वीकन हो रहा है, तो साउथ एशिया के पास ये अपॉर्चुनिटी है कि इस तरह के माहौल में हम फिर से, वैसे तो जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी में भारत मल्टीलेटरलिज्म के एजेंडा को काफी प्रमोट कर रहा है, लेकिन रीजनलिज्म के कंसेप्ट को भी हम काफी यहां पे सपोर्ट दे सकते हैं। साउथ एशिया रीजनलिज्म जैसे कंसेप्ट को इग्नोर नहीं कर सकता है। वो ठीक है, हम कह सकते हैं कि SAARC को रिवाइव किया जा सकता है, SAARC में कंस्ट्रक्टिव काम किया जा सकता है, लेकिन अभी जिस तरह से हालात चल रहे हैं, खास करके भारत पाकिस्तान के बीच में, बहुत आइडियलिस्टिक लगता है कि SAARC को रिवाइव करके कुछ कंस्ट्रक्टिव काम हो पाएगा। तो उसके बाद सबसे बेस्ट सिनेरियो हमारे पास क्या है कंस्ट्रक्टिव काम करने के लिए, कि हम BIMSTEC को और अच्छे तरीके से यूटिलाइज करें।
SAARC क्या ऑब्सोलीट हो चुका है? फिर ये बात आती है। देखिए 2014 के बाद कोई SAARC मीटिंग नहीं हुआ है। उरी हुआ 2016 में, पुलवामा अटैक हुआ 2019 में, हमने भी मुंह तोड़ के जवाब दिया। SAARC Obsolete अनफॉर्चुनेटली हो रहा है, ऐसा हम चाहते तो नहीं थे। काफी कंस्ट्रक्टिव एजेंडाज हमने एटीन्थ SAARC समिट में 2014 में भी डिस्कस किए थे। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि हमने बात करी थी, मोदी जी तब नए नए प्रधानमंत्री बने थे, एक मोटर व्हीकल अग्रीमेंट की बात करी गई थी कि कंबाइंड मोटर व्हीकल अग्रीमेंट हो, जहां पे हम सीमलेस कनेक्टिविटी देख सकते हैं, चाहे वो थ्रू रोड है, थ्रू बस है, थ्रू रेल है, बाय एयर है, सभी SAARC देशों के बीच में। लेकिन उस एजेंडा को ब्लॉक किसने किया? पाकिस्तान ने। india pakistan के बीच में जो डिफरेंसेस हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। कभी 2015 में गुरदासपुर पे अटैक होता है, 2016 फर्स्ट जनवरी 2016 को पठानकोट के एयरबेस पे अटैक होता है, 2016 सितंबर में उरी में अटैक होता है। जब जब कोशिश भारत सरकार ने करी है पाकिस्तान के साथ रिश्ता अच्छा करने के लिए, तब तब पाकिस्तान की आर्मी को उससे प्रॉब्लम हुई है और उन्होंने कोई ऐसा काम किया है और आतंकवादियों का इस्तेमाल किया है। बट अनफॉर्चुनेटली SAARC एक ऑब्सोलीट ब्लॉक आज के टाइम पे हो चुका है। लेकिन डेफिनेटली जब बनाया गया था SAARC तो उसका मकसद ये नहीं था कि वो एकदम से जाके ऑब्सोलीट हो, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आज इस ब्लॉक को रिवाइव करके कुछ ज्यादा हमको नहीं मिलने वाला है। सो डेफिनेटली पाकिस्तान में बहुत बड़ा इकोनॉमिक क्राइसिस है, अफगानिस्तान में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, कहने को तो पाकिस्तान में भी बहुत पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है। सो इस करके BIMSTEC के ऊपर हम काफी एम्फसाइज कर सकते हैं। Why bother about SAARC? अगर SAARC वीकन हो चुका है तो ऑब्वियसली वो रीजनलिज्म को कैसे स्ट्रॉन्ग करेगा? रीजनलिज्म तो उतना और वीक होगा। So instead focus on the other instruments which we have, which is BIMSTEC. BIMSTEC की वैल्यू बढ़ने वाली है। BIMSTEC की बात करें, ज्योग्राफिकल कॉन्टिन्यूटी है, सिविलाइजेशनल लिंक्स है, हिस्टोरिकल लिंकेजेस हैं सभी सात देशों के, काफी अबंडेंट नेचुरल और रिच ह्यूमन रिसोर्सेज भी पाए जाते हैं, because इन सभी देशों में युवा लोग बहुत हैं। BIMSTEC आने वाले सालों में एपी सेंटर बनने वाला है इंडो पैसिफिक एरिया का। इनफैक्ट जहां पे हम क्वाड की बात करते हैं, BIMSTEC can play a very important role even in Quad आने वाले टाइम में। कनेक्टिविटी है, फ्री ट्रेड अग्रीमेंट है, इस तरह के अग्रीमेंट्स पे काफी काम किया जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम आईएमटी की बात करें, India Myanmar Thailand trilateral highway, ये क्वेश्चन भी आया था 2023 के प्रीलिम्स में। तो इस तरह के कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स के ऊपर काफी एम्फसाइज किया जा रहा है, but the need of the hour is कि इन सभी देशों में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी बनी रहे। लेट्स नॉट फॉरगेट कि म्यांमार में कितनी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, और अगर हमने इस तरह के इश्यूज के साथ हमने फाइट करना है, पावर्टी, क्लाइमेट चेंज, इलिटरेसी, तो डेफिनेटली इंडिया को एक रिस्पॉन्सिबल रोल प्ले करना पड़ेगा। और इंडिया का रिकॉर्ड तो वैसे काफी खराब माना जाता है as far as delivering on the projects is concern, but हमको ये अपना जो रिकॉर्ड है, जो अपनी इमेज है, वो भी सुधारनी पड़ेगी।
और BIMSTEC में फ्लेक्सिबिलिटी लेके आई जा सकती है। यदि BIMSTEC में फ्री ट्रेड अग्रीमेंट नहीं आ रहा तो यदि india bangladesh के साथ एफटीए चाह रहा है, या इंडिया, वैसे इंडिया और बांग्लादेश के बीच में सेपा अग्रीमेंट साइन होने वाला है, या इंडिया थाईलैंड के साथ अगर फ्री ट्रेड अग्रीमेंट चाह रहा है, तो अगर विद इन दी BIMSTEC फोरम अगर एफटीए नहीं ऑपरेशनलाइज हो पा रहा तो इंडिया को वो मौका मिलना चाहिए कि जो इंडिविजुअल लेवल पे कैसे हम फ्री ट्रेड अग्रीमेंट्स एक्सप्लोर कर सकते हैं। एशियान में भी एक फॉर्मूला है, एशियान में भी एक मैकेनिज्म है, एशियान माइनस एक्स। एशियान में 10 देश आते हैं, साउथ ईस्ट एशिया के जो 10 देश हैं, और वहां पे ये उसमें बेसिकली एक फ्रेमवर्क है एशियान माइनस एक्स में, जहां पे दो या दो से ज्यादा जो एशियन कंट्रीज हैं वो इकोनॉमिक कमिटमेंट्स के आधार पे, इकोनॉमिक फ्रेमवर्क के आधार पे नेगोशिएशंस कर सकते हैं। अगर वो दो या तीन देश आपस में फ्री ट्रेड अग्रीमेंट चाहते हैं। अगर विद इन कोई ऐसा इकोनॉमिक फ्रेमवर्क है जो सारे के सारे एशियन देशों को नहीं सूट कर रहा, तो अगर दो या दो से ज्यादा देश कोई पर्टिकुलर इकोनॉमिक फ्रेमवर्क चाहते हैं, अपने आप में वो साइन कर सकते हैं। तो इसी तरह BIMSTEC में अगर एक यूनानिमस एफटीए हमारे पास नहीं आ रहा तो इंडिया इंडिविजुअल बेसिस पे म्यांमार के साथ या बांग्लादेश के साथ या थाईलैंड के साथ कुछ ना कुछ एक्सप्लोर कर सकता है इकोनॉमिक फ्रेमवर्क के आधार पे। So conclusion, BIMSTEC is the golden heartland of Asia. अब BIMSTEC की जो मीटिंग है, छठी BIMSTEC की जो मीटिंग है वो थाईलैंड में होगी, नवंबर में होगी। तो डेफिनेटली अब और मौका है कि कैसे हम ट्रेडिंग एजेंडा को और बाकी साइबर सिक्योरिटी और टेररिज्म जैसे जो रिलेटेड इश्यूज है उसको कैसे हम और you know seriously ले सकते हैं, और साथ के साथ हम कितना अट्रैक्टिव बना सकते हैं इस रीजन को ताकि हम ज़्यादा फॉरेन कैपिटल अट्रैक्ट कर सकें। ये बहुत इंपॉर्टेंट बातें रहने वाली हैं अपकमिंग BIMSTEC मीटिंग में। बाकी दोस्तों और डिटेल में, ये तो एक you know एक ट्रेलर टाइप ही है, ये 15-16 मिनट के वीडियोस जो आप देख रहे हैं रोज़ आ रहे हैं, लेकिन इससे भी ज़्यादा डिटेल में हम topics डिस्कस करते हैं हमारे पेड कोर्सेज में। तो हमारा जो जीएस बैच 5 है जो कि लाइव है वो ऑपरेशनल हो चुका है। ये पांचवा बैच है इस साल का 2023 का जो कि लाइव शुरू हुआ है। बहुत सारे बच्चों ने डिमांड किया कि लाइव बैच ही हम चाहते हैं, और लगभग एक सप्ताह होने वाला है इस बैच को शुरू हुए को। तो दोस्तों आप किस बात का इंतजार कर रहे हैं? यदि आप भी मेंटरशिप कोर्स की तलाश में हैं, और एक बात बताऊं, इसमें आपको बहुत कुछ मिलने वाला है। इसमें आपको एसए की कवरेज भी मिलने वाली है, एसए की मेंटरशिप मेरे द्वारा मिलने वाली है, जनरल स्टडीज के सारे सब्जेक्ट्स यहाँ पे कवर्ड होंगे, डेली करंट अफेयर्स आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं, not only in PDF format but also in the video format. Prelims की टेस्ट सीरीज है, मेंस की टेस्ट सीरीज है, मेंटरशिप सबसे इंपॉर्टेंट बात है मेंटरशिप कि आपके लाइव डाउट सेशंस हैं, लाइव जूम सेशंस हैं। जब भी आप किसी भी फैकल्टी के साथ कनेक्ट होना चाहते हैं, कोई डाउट डिस्कस करना चाहते हैं, आप कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ें आपको 30,000 में अवेलेबल हैं। ये सब चीज़ें आपको बहुत बड़ी बड़ी अकेडमीज़ में डेढ़ डेढ़ दो दो लाख देने पड़ते हैं, जो कि आपको बहुत कॉस्ट इफेक्टिव रेट पे हम लेके आ रहे हैं। हमारे टोल फ्री नंबर पे कॉल करें और इस कोर्स को जल्द से जल्द अवेल करें। मिलते हैं बहुत जल्द। Thank you so much. जय हिंद।